हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब? मैं Sushma Kuhar S K Vlogs में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। उम्मीद करती हूँ कि आप सब बिल्कुल ठीक होंगे और अपने अपने घरों में बहुत खुश होंगे और सुरक्षित होंगे। तो फ्रेंड्स, ये सुबह साढ़े छः बजे का टाइम है और मैं यहाँ पर झाड़ू लगा रही हूँ क्योंकि फ्रेंड्स आज है तीन अगस्त और आज है रक्षाबंधन। तो सबसे पहले आप सभी को रक्षाबंधन की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। और फ्रेंड्स, ये रक्षाबंधन है तो आज किचन में पकवान भी कुछ ज़्यादा बनाने हैं, तो किचन में आज मेरा बहुत ज़्यादा टाइम लगने वाला है। तो अभी मैं फटाफट झाड़ू पोछा कर लेती हूँ और फिर मैं नहाऊंगी, अपने बाल धोऊंगी, क्योंकि फ्रेंड्स ये वैसे तो डेली मेरा रूटीन नहीं होता है कि मैं नहा के खाना बनाऊँ, लेकिन मैं हमेशा कोशिश करती हूँ कि जब भी कोई त्यौहार हो तो मैं नहा धोकर ही खाना बनाऊँ। तो अभी फटाफट मैं झाड़ू पोछा कर लेती हूँ। तो फ्रेंड्स, ये झाड़ू पोछा करने के बाद अब मैं नहा के और बाल धो के आई हूँ और बाल बहुत ज़्यादा गीले हैं तो पानी भी बहुत ज़्यादा टपक रहा है और अभी मुझे किचन में भी जाना है। तो अभी चार से पाँच मिनट मैं फराटे के आगे अपने बालों को सुखा लेती हूँ ताकि ज़्यादा पानी ना टपके, क्योंकि फ्रेंड्स गर्मी भी बहुत ज़्यादा है और ऐसे में कुछ बालों से पानी टपकेगा, कुछ पसीना आएगा तो सारे कपड़े ही गीले हो जाएंगे। तो अभी मैं टावल से अच्छे से पोंछ लेती हूँ और फिर एक चुन्नी लूँगी और अच्छे से अपने बालों में लपेट लूँगी ताकि थोड़ा बहुत अगर पानी टपके भी तो चुन्नी में ही रह जाएगा, मेरे कपड़े गीले नहीं होंगे। तो चुन्नी को लपेट लेती हूँ और चलिए फिर किचन में चलते हैं। तो फ्रेंड्स, ये आज मैं बना रही हूँ खीर और पूड़े, और खीर पूड़े बनाने के बाद मैं बनाऊंगी समोसे। तो खीर पूड़े की रेसिपी शेयर नहीं करूंगी क्योंकि ये रेसिपी मैंने पहले आप सबके साथ शेयर की हुई है। समोसे की रेसिपी मैं आप सबके साथ शेयर करूंगी। तो किचन में आने के बाद मैंने एक चूल्हे पर खीर बनने के लिए रख दी और दूसरे चूल्हे पर मैंने पूड़े के लिए पात तैयार करके उसे ठंडा करके और छान लिया और अब मैं यहाँ पर पूड़े के लिए घोल तैयार कर रही हूँ और साथ के साथ मैं अपनी खीर को भी चलाती रहूँगी और यहाँ मैं पूड़े का घोल तैयार कर लूँगी। तो पूड़े का घोल तैयार करके इसे मैं ढक के रख दूँगी, तब तक मेरी खीर भी तैयार हो जाएगी और उसके बाद मैं पूड़े बनाऊँगी। तो फ्रेंड्स, ये मैंने पूड़े का घोल बना के रख दिया है और खीर अभी बनी नहीं है, थोड़ी सी कसर है तो मैंने गैस का फ्लेम कम कर दिया है ताकि धीमी आंच पर खीर धीरे-धीरे पक जाए। तो खीर पकेगी तब तक मैं हरे धनिए की चटनी बना लेती हूँ, क्योंकि फ्रेंड्स मुझे आज समोसे बनाने हैं तो समोसे के साथ मुझे हरी चटनी चाहिए है। तो हरी चटनी बनाने के लिए मैं यहाँ पर धनिए को साफ़ कर रही हूँ। तो अभी मैं फटाफट धनिए की चटनी बना लेती हूँ, तब तक मेरी खीर भी बनके तैयार हो जाएगी।
तो फ्रेंड्स, ये धनिए की चटनी बन गई है, खीर बन के तैयार हो गई है। तो खीर को मैंने ले जाके पंखे के नीचे रख दिया है ताकि वो थोड़ी सी ठंडी हो जाए। तो अब मैं यहाँ पर पूड़े बनाने लग गई हूँ। तो पूड़े बनाने में थोड़ा सा टाइम लगता है, तब तक सबकी खीर ठंडी हो जाएगी, नहीं तो फिर पूड़े भी गर्म और खीर भी गर्म तो खाने में दिक्कत हो जाएगी। तो सबसे पहले वाले दो पूड़े मैं गाय माता के लिए बना के निकाल दूँगी। खीर भी मैंने एक कटोरी में निकाल के रख दी है। तो मैं भगवान को हाथ जोड़ के खीर पूड़े का भगवान को भोग अर्पित कर देती हूँ और अभी फटाफट पूड़े बना के और सबको खिला दूँगी। तो फ्रेंड्स, आप भी आ जाइए, बहुत ही स्वादिष्ट वाली खीर बनी हुई है और बहुत ही यम्मी से पूड़े बने हुए हैं। तो आप भी आ जाइए और रक्षाबंधन के खीर और पूड़े हमारे साथ खा लीजिए। और खीर पूड़े बनाने के बाद फिर मैं समोसे बनाने की तैयारी करूँगी, क्योंकि बच्चे मीठी चीज़ें खा तो लेते हैं लेकिन इतने ज़्यादा खुश होकर नहीं खाते हैं, फिर इनको कुछ थोड़ा सा चटपटा चाहिए होता है। तो इसलिए मैं बच्चों की पसंद का भी कुछ ना कुछ ज़रूर बनाती हूँ। तो अभी सबको खीर पूड़े खिला देती हूँ और फिर मैं समोसे बनाऊँगी। तो चलिए फ्रेंड्स, अब समोसे बनाना शुरू करते हैं। समोसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक कटोरी मैदा ली है और इसमें दो से तीन चम्मच मैंने रिफाइंड ऑयल डाल दिया है और अब मैं इसको मैदा में बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। ऑयल को मिक्स करने के बाद मैंने ली है एक टेबलस्पून अजवाइन। अजवाइन को दोनों हाथों से अच्छे से मसल के मैं इसमें डाल देती हूँ। स्वाद के अनुसार मैंने इसमें नमक भी डाल दिया है। यहाँ पर मैंने एक गिलास पानी लिया है और पानी अब इसमें बिल्कुल हम थोड़ा थोड़ा सा डालेंगे और इसका एक सख्त सा आटा लगाएंगे, क्योंकि समोसे बनाने के लिए हमें मैदे का बिल्कुल सख्त आटा लगाना होता है, तभी हमारे समोसे बिल्कुल खस्ता और करारे बनते हैं। तो थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए मैं इसका एक सख्त सा आटा लगा लेती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने बिल्कुल सख्त आटा लगा लिया है और अब मैं दो चार मिनट के लिए इस आटे को हाथ से अच्छे से मसल लूँगी ताकि ये जो हमारा आटा है बिल्कुल अच्छे से सेट हो जाए। और फिर मैं इसे एक एयर टाइट बर्तन से पाँच से सात मिनट के लिए ढक के रख दूँगी। तो चलिए फ्रेंड्स, अब समोसे में भरने के लिए इसका मसाला भी तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने तीन बॉयल किए हुए आलू लिए हैं, एक चम्मच मैंने दरदरा किया हुआ धनिया लिया है और आधा मैंने इसमें नींबू का रस डाल दिया है ताकि इसमें थोड़ा सा खट्टेपन का स्वाद आ जाए। और कुछ मैंने धनिया की पत्ती और दो से तीन हरी मिर्चें एक साथ ही कट की हुई हैं, तो ये भी मैंने इसमें डाल दी हैं और अब मैं इसे हाथ से अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ।
फ्रेंड्स, ये चलिए अब समोसे बना लेते हैं। तो दो समोसे मैंने पहले से बना के रखे हुए हैं और मैं थोड़े छोटे साइज़ के समोसे बना रही हूँ, बड़े नहीं बना रही हूँ। तो जैसे एक बड़े साइज़ की गुलाब जामुन होती है, इतना हमने मैदे की एक लोई बना लेनी है और फिर उसकी हमने बिल्कुल एक गोल पतली सी रोटी बेल लेनी है और रोटी को फिर हमने बीच में से कट कर देना है। तो एक रोटी में से हमारे दो समोसे बन के तैयार हो जाएंगे। एक वाले हिस्से को उठाएंगे और ऐसे हाथ पे लेके और इसे हम इस तरीके से फोल्ड करेंगे, आप वीडियो में देख लीजिएगा। और जब इसे फोल्ड करेंगे तो इसमें पानी लगा के और इसके किनारे को ऊपर से चिपका देंगे तो जो हमारे समोसे हैं वो कढ़ाई में खुलेंगे नहीं। फिर हम इसके अंदर आलू भर के और जो इसका ऊपर वाला हिस्सा है उस पर भी हम पानी लगा के और इसको चिपका देंगे तो हमारे समोसे तैयार हो जाएंगे। तो फ्रेंड्स, ये समोसे बनाने के लिए मैंने रिफाइंड तेल लिया है। तो तेल बिल्कुल अच्छे से गर्म हो गया है, छः से सात समोसे भी बनके तैयार हो गए हैं। तो ये समोसे मैंने कढ़ाई में डाल दिए हैं। जब ये नीचे से बिल्कुल अच्छे से सिक जाएंगे तब मैं इनको पलट दूंगी। तो फ्रेंड्स, ये समोसे मेरे बन के बिल्कुल तैयार हो चुके हैं। तो आप सब भी आ जाइएगा, गर्मा गर्म खस्ते करारे समोसे तैयार हो चुके हैं। हरी चटनी है, साथ में सॉस है। तो गर्मा गर्म समोसे खा लीजिए। तो अभी मैं समोसे बना के बच्चों को खिला देती हूँ। काम से फ्री होने के बाद आप सबके साथ बैठकर थोड़ी सी देर बात करूँगी। हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? हम सब तो बिल्कुल ठीक हैं और उम्मीद करती हूँ कि आप सब भी बिल्कुल ठीक होंगे और अपने अपने घरों में बहुत खुश होंगे और सुरक्षित होंगे। तो फ्रेंड्स, ये आज है चार अगस्त और ये व्लॉग वीडियो है मेरी तीन अगस्त रक्षा बंधन की। तो आप सभी को रक्षा बंधन की बहुत बहुत शुभकामनाएं। और फ्रेंड्स, इस वीडियो का मैं एंड नहीं कर पाई थी क्योंकि तीन अगस्त को जब मैंने सुबह व्लॉग की एक वीडियो अपलोड की तो उसके थोड़ी देर बाद ही हमारा नेट बंद हो गया था। और मैंने नीटिंग लेसन चैनल पर भी एक वीडियो अपलोड करनी थी जो मैं नहीं कर पाई थी। और मेरे बहुत सारे सब्सक्राइबर और व्यूवर्स के कमेंट्स भी आए हुए हैं कि आपने बेबी जैकेट के एक पार्ट की वीडियो अपलोड करनी थी जो अभी तक नहीं की है। तो फ्रेंड्स, यही कारण था कि एक वीडियो अपलोड करने के थोड़ी सी देर बाद ही नेट बंद हो गया। और फिर बेटे ने जो है कंप्लेंट भी की कि नेट कब तक चलेगा, तो वहाँ से मेल का रिप्लाई यही आया कि चौबीस से अड़तालीस घंटे का टाइम लगेगा इसे ठीक होने में, क्योंकि पीछे से सॉफ्टवेयर प्रॉब्लम हो गई है और इसे ठीक करने में थोड़ा टाइम लगेगा। तो फिर नीटिंग लेसन पर भी मेरी वीडियो अपलोड नहीं हो पाई और एक वीडियो मैंने व्लॉग की कंप्लीट की थी जो कि आज सुबह मैंने आप सबके साथ शेयर की है। तो इस व्लॉग वीडियो को मैंने बीच में ही छोड़ दिया था, इसको मैंने एंड नहीं किया था क्योंकि फिर नेट ही नहीं है तो फिर वीडियो अपलोड कहाँ से हो पाएगी, तो इस वजह से इसे छोड़ दिया था। तो आज मैं इस वीडियो का एंड कर रही हूँ। कल सुबह पाँच अगस्त को आप सभी को ये वीडियो मिल पाएगी। तो फ्रेंड्स, इस समोसे की रेसिपी आप सबको कैसी लगी आप सब मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइए और आप सबने रक्षा बंधन पर क्या-क्या बनाया ये भी बताइए। और नीटिंग लेसन चैनल पर मैं जैकेट के एक पार्ट की वीडियो अपलोड कर दूंगी, जिस किसी को भी वीडियो देखनी हो तो आप नीटिंग लेसन चैनल पर चेकआउट कर लीजिए। कल सुबह साढ़े नौ दस बजे तक आपको वहाँ पर वीडियो मिल जाएगी। तो फ्रेंड्स, आज के इस व्लॉग में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए नमस्कार, बाय बाय।